नमस्कार, आप देख रहे हैं We Time News. बढ़ते हैं छत्तीसगढ़ की खबरों की ओर। देश में ऐसे कई निजी संस्थान हैं जो कर्मचारियों का दोहन कर रहे हैं। बिलासपुर में भी एक ऐसा ही निजी संस्थान है जो लगातार कर्मचारियों का दोहन करने में कोई कोताही नहीं बरतता। उस संस्थान का नाम है grand Gumbar entertainment private limited. पिछले कई सालों से यह संस्था इसी तरह कंपनी के कर्मचारियों का दोहन कर रही है। कुछ कर्मचारी अपनी नौकरी के डर से वहां बिना कुछ कहे कार्य कर रहे हैं, तो वही जो कर्मचारी अपनी तनख्वाह के लिए यहां मांग उठाते हैं उन्हें बिना तनख्वाह दिए चलता कर दिया जाता है। केवल उन्हें एक संदेश थमा दिया जाता है। ऐसे कई कर्मचारी हैं जो नौकरी छोड़ चुके या जिन्हें नौकरी से निकाल दिया गया, जिनकी ना तो सैलरी दी गई और ना ही उनका हिसाब किताब किया गया। ऐसा ही पिछले तीन महीने पहले एक कर्मचारी ने अपनी तनख्वाह को लेकर संस्था प्रबंधन से बात की तो तनख्वाह देने के बजाय उन्होंने उसे नौकरी से ही चलता कर दिया और उन्हें तनख्वाह भी नहीं दिया। यही नहीं, संस्था के द्वारा जो कर्मचारी यहाँ प्रतिदिन उपस्थित होकर यह तय मानकर चलते हैं कि उनकी उपस्थिति ठीक गई है, लेकिन संस्था के द्वारा अचानक मनमाने तरीके से कभी भी किसी दिन भी उपस्थिति पंजीयन में अब्सेंट लगा दिया जाता है और तनख्वाह काट ली जाती है। कभी-कभी तो पूरे सप्ताह भर के हस्ताक्षर को ही यहाँ काट दिया जाता है और कर्मचारी को बिना सैलरी दिए ही नौकरी से चलता कर दिया जाता है। इस संबंध में जब संस्था के प्रबंधन से चर्चा की जाती है तो वह मनमाना रवैया अपनाकर कर्मचारी को ही दोषी ठहराता है, जिसकी शिकायत कर्मचारी ने श्रम विभाग में की, लेकिन श्रम विभाग के द्वारा इस दिशा में अब तक कोई जांच भी नहीं की गई है, जो साफ दर्शाता है कि विभाग संस्था के साथ मिली भगत कर कर्मचारी को उसका वास्तविक हक नहीं दिला रहा है। ऐसा संस्था के हर कर्मचारी के साथ हो रहा है। पिछले दिनों संस्था ने अपने न्यूज़ चैनल को भी बंद कर दिया और उसमें कार्यरत कर्मचारियों को तीन महीने की तनख्वाह भी नहीं दी है, जो साफ दर्शाता है कि संस्था किस तरह से कर्मचारियों का दोहन कर रही है। ऐसे में अब जरूरत है तो प्रशासन को ऐसे निजी संस्थानों पर लगाम लगाने और इन पर कठोर कार्रवाई करने की, जिससे कर्मचारियों के साथ हो रहे अन्याय को रोका जा सके और कर्मचारी को उसका वास्तविक हक मिल जाए। Bureau report, V Time News, Bilaspur.